तो हेलो फ्रेंद्स वेलकम बेक टो मैं टोटन लोलेज यूटूब चनल आप सबका वेट आखिरकार खतम हो गया है क्योंकि फर्स कटोफ की डेट दियू ने ओफिशल रिलीस कर दिया कि कब फर्स कटोफ आने वाली है यह सबके लिए अंटरग्रेजुट, पोस्ट्रेजुट एंड मेरिट बेस्ट अंटरेंस बेस्ट सबके लिए है मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से कि क्या-क्या डेट्स है कब कटोफ आने वाली है तो सबसे पहले बात करते हैं अंडर्ग्रेजुएट मेरिट बेस के बारे में तो जिनका मेरिट से अड्मिशन होने वाला है उनकी फर्स कटोफ आई की 12 अक्टोबर को और फर्स कटोफ रहे की 14 अक्टोबर तक लास्ट जो रहेगा फर्स कटोफ में पेमेंट करने का वो होगा 16 अक्टोबर इसमें आपको सबसे पहले 16 अक्टोबर तक आप कोलिज की वेबसाइट पे जा कि उसमें अप्लाई कर सकते हैं और विदिन 24 आर्स आपको पेमेंट करना पड़ेगा सेकंड कटोफ जो अंटरग्रेजुट वालों के लिए मेरिट वालों के लिए रिलीज होगी होगी 19 अक्टोबर को थर्ड कटोफ होगी 26 अक्टोबर को फॉर्थ कटोफ होगी 6 नवंबर को फिफ्थ कटोफ होगी 9 नवंबर को जो सेशन कमेंज होगा वह पहले न्यूज आरती 1st November को होगा लेकिन 18 November से session आपका comments होगा and special cut-off release होती है तो special cut-off release होगी 18 November को ही so अब बात करते हैं interest-based वालों की जो undergraduate में interest देकर आए हैं उनकी merit list कब-कब जारी होगी तो first merit list उनकी जारी होगी 19th of October को second होगी 26th of October को and third होगी 2nd of November को उनका भी session जो comments होगा सबका post-graduation या इंटर-graduate सबका comments होगा 18th of November को so post-graduation की बात करें तो first cut-off होगी 26th of October को second cut-off होगी 2nd of November को and third होगी 9th of November को so सारी मैं आपको बता दी हैं आपर cut-off list कब-कब निकलने वाली है so hope आपको आप यह वैसे information डियो के official website पर भी देख सकते हैं वाभी आ चुकी है यह पूरी list आ चुकी है so hope आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें अपडेट्स अपसे पहले को आपडेट्स अपसे पहले को आपडेटिगे तेंक्यों आपना इसलिए